नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे YouTube channel G O V P V T को जरूर सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की सुर्खियों की ओर। नेपाल की सीमा पर बढ़ गया V I P movement. Delhi और अमृतसर से होली में बिहार में आना जाना होगा आसान। बिहार की भोजपुरी गायिकाओं में बढ़ा विवाद। भोजपुरी और मगही भाषाओं के समर्थन में उतरे गैर आदिवासी संगठन। पारी घोषित करने के फैसले को लेकर जडेजा ने जारी किया अपना बयान। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नेपाल की सीमा पर बढ़ गया V I P movement. Bihar में शराब की आवाजाही को पूरी तरीके से बंद करने के लिए बिहार सरकार लगातार प्रयासरत है, लेकिन इस पर पूर्ण विराम लगाने में मद्य निषेध विभाग अब तक काफी हद तक फेल भी साबित हुआ है। लेकिन उम्मीद है कि आने वाले समय में मद्य निषेध विभाग इसमें सफल होगा। इसको लेकर ही विभाग लगातार छापेमारी कर रहा है। खासकर विभाग की नजर बिहार की सीमा पर है, वहां पर जांच तेज कर दी गई है। इसी सिलसिले में मद्य निषेध विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने बीती शाम भारत नेपाल जोगबनी पहुंचकर तीन किलोमीटर तक नो मैंस लैंड का निरीक्षण करते हुए मद्य निषेध की दिशा में कानून को सख्ती से लागू करने को लेकर कई संभावनाओं का आकलन भी किया है। वहीं इलाके में अचानक हुए वी I P movement ने आम लोगों के कौतूहल को भी जगा दिया है। चलन दस्ता सिपाहियों को देना होगा दहेज नहीं लेने का घोषणा पत्र। सभी चयनित चलंत दस्ता सिपाहियों को परिवहन विभाग ने दस मार्च तक संबंधित डी टी ओ कार्यालय में योगदान देने का निर्देश जारी कर दिया है। लेकिन विभाग ने अपने आदेश में यह साफ कर दिया है कि हर हाल में अभ्यर्थियों को योगदान के समय घोषणा पत्र देना होगा, जिसमें यह साफ लिखना होगा कि हम दहेज नहीं लेंगे। साथ ही अगर प्रमाण पत्र में किसी तरह की गलती होगी तो उनकी नियुक्ति को रद्द कर दिया जाएगा। इसके अलावा चलंत दस्ता सिपाही को संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र भी देना होगा। परिवहन विभाग के आदेश के मुताबिक इन सभी चलंत दस्ता सिपाहियों के पद पर चयनित अभ्यर्थियों की चिकित्सा जांच सिविल सर्जन पटना के अंतर्गत गठित चिकित्सा परिषद से कराई गई थी, जिसमें इन्हें अयोग्य घोषित किया गया था। तेजी से बढ़ रहा है बिहार का तापमान। मार्च महीने की शुरुआत होने के साथ ही बिहार का तापमान भी तेजी से बढ़ने लगा है। आलम कुछ यूं है कि हर दिन के साथ तेज गर्मी का एहसास लोगों को हो रहा है। पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो बिहार के तापमान में दो डिग्री के करीब वृद्धि दर्ज की गई। वहीं प्रदेश का औसत अधिकतम तापमान उनतीस से इकतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विज्ञानियों की माने तो मार्च के तीसरे सप्ताह से ही लोगों के माथे से पसीना बहना शुरू हो जाएगा। इसके बाद से मौसम वैज्ञानिक मान रहे हैं कि इस बार की गर्मी शुरुआती समय में ही लोगों को परेशान करने वाली है। मौसम मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश का मौसम काफी तेजी से करवट बदल रहा है। वातावरण में धीरे धीरे गर्मी बढ़ने लगी है। शिक्षकों के वेतन निर्धारण मामले में छब्बीस जिलों के डी ई ओ का जारी हुआ नोटिस। बिहार के छब्बीस जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को सरकार की तरफ से नोटिस जारी किया गया है, जिसके तहत ही माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने शिक्षकों का वेतन निर्धारण, डिजिटल हस्ताक्षर और वेतन पर्ची जारी करने में लापरवाही के लिए स्पष्टीकरण देने का आदेश किया है। इसको लेकर तीन दिन का मोहलत भी दिया गया। तीन दिन में जवाब नहीं मिलने पर शिक्षा विभाग दोषी मानते हुए विभागीय कार्रवाई शुरू कर सकता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इस बाबत सरकार ने उनतीस अगस्त दो हज़ार बीस को प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों, पुस्तकालयाध्यक्षों को एक अप्रैल से इक्कीस से पंद्रह प्रतिशत वेतन वृद्धि करने का निर्णय भी लिया था। निगरानी टीम ने राज्य सरकार में कार्यरत अभियंता के पिता पुत्र के तीन ठिकानों पर मारी छापेमारी। राज्य सरकार में कार्यरत अभियंता पिता पुत्र के तीन ठिकानों की तलाशी निगरानी ब्यूरो ने बीते दिन ली। इस दौरान दस लाख अठारह हजार नगद बरामद हुए हैं। वहीं कुल मिलाकर संतावन लाख इकसठ हजार के सवा किलो सोना और डेढ़ किलो चांदी के जेवरात भी मिले। इसके साथ ही कुल छह करोड़ साठ लाख से अधिक की चल अचल संपत्ति का पता चला है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि शंभुनाथ सिंह छपरा के जिला परिषद कार्यालय में कनीय अभियंता के पद पर कार्यरत है, तो वहीं पुत्र अमित कुमार जल संसाधन विभाग के खगोल सूत्री सर्च और ट्रेनिंग डिवीजन कार्यालय में सहायक अभियंता के पद पर तैनात है। जानकारों की माने तो ये पहला मौका है जब निगरानी ब्यूरो की तरफ से पिता और पुत्र दोनों पर एक साथ आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया गया है। बिहार के भोजपुरी गायिकाओं में बढ़ा विवाद। बिहार में भोजपुरी गायिकाओं की लोकप्रियता पिछले कुछ साल में बहुत ही तेजी से बढ़ी है, लेकिन इन कामयाबी के साथ साथ इन गायिकाओं के बीच में आपसी लड़ाई भी तेज हो गई है। कुछ समय पहले ही पवन सिंह और खेसारी लाल यादव के बीच में काफी जगह पर लड़ाई देखने को मिली थी। इसी बीच अब भोजपुरी गायिकाओं के बीच जंग छिड़ गई है, जिसकी शुरुआत ही लोकप्रिय भोजपुरी गायिका देवी ने की और उनके निशाने पर है गायिका नेहा सिंह राठौर, जिसके लिए देवी ने साफ कहा है कि जिस रास्ते पर वो जा रही हैं उस रास्ते में उनका करियर खत्म होने में देर नहीं लगेगा। आपको बता दें, नेहा सिंह राठौर आए दिन सरकार के खिलाफ अपने गाने के माध्यम से कटाक्ष करती रहती हैं। दिल्ली और अमृतसर से होली में बिहार आना जाना होगा आसान। होली के मौके पर बिहार के यात्रियों की सुविधा के लिए दिल्ली से पटना और बरौनी और अमृतसर से पटना और बनमनखी के लिए फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है, जिससे दिल्ली और अमृतसर में होली में बिहार आने वालों को आसानी होगी। पुपरे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी ने इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि बिहार आने वाली सभी ट्रेनों में होली के समय की टिकट फुल हो गई है। इस बीच अब Holi special train से यात्रियों को आने में सहूलियत मिलेगी, जिसके तहत ही अब दिल्ली पटना ए सी आरक्षित superfast Gati Shakti festival special express, Patna Delhi A C आरक्षित superfast Gati Shakti festival special express, Patna Delhi A C आरक्षित superfast Gati Shakti festival special express, Amritsar Patna A C आरक्षित superfast Gati Shakti festival special express, Patna Amritsar A C आरक्षित superfast Gati Shakti festival express, Delhi Barauni आरक्षित superfast festival special express, Barauni Delhi आरक्षित superfast festival special express, Amritsar Banmankhi आरक्षित फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस और बनमनखी अमृतसर आरक्षित फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस का नाम शामिल है।
पटना के पाँच हजार दो सौ सैंतालीस मतदाता तेईस मतदान केंद्रों पर डालेंगे वोट। बिहार विधान परिषद के एक पटना स्थानीय प्राधिकरण निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव जल्द ही होने वाला है। इसको लेकर नौ से सोलह मार्च तक उम्मीदवार समाहरणालय परिसर स्थित सभागार में सुबह ग्यारह बजे से दोपहर तीन बजे के बीच नामांकन करवाने वाले हैं। पटना स्थानीय प्राधिकार निर्वाचन क्षेत्र के लिए कुल तेईस मतदान केंद्र है, जो प्रखंड मुख्यालय में अवस्थित है। हर प्रखंड परिसर में ही मतदान केंद्र बनाया गया है। आपको बता दें, पटना स्थानीय प्राधिकार निर्वाचन क्षेत्र अंतर्गत मतदाताओं की कुल संख्या पाँच हजार दो सौ सैंतालीस है। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ समाहरणालय सभागार में बैठक की गई। मुख्यमंत्री Nitish kumar के समाज सुधार अभियान का अंतिम कार्यक्रम हुआ आज मधेपुरा में। मुख्यमंत्री Nitish kumar के समाज सुधार अभियान का काम लगातार चल रहा है। बिहार विधानमंडल के बजट सत्र के कारण ही अभियान अब शनिवार और रविवार को संचालित किया जा रहा। इस अभियान के तहत ही आज मुख्यमंत्री Nitish kumar मधेपुरा पहुंचे। ये कार्यक्रम बी एन मंडल स्टेडियम में आयोजित हुआ। इसके लिए पूरी तैयारी पहले से ही कर ली गई थी। मुख्यमंत्री सचिवालय के अनुसार मुख्यमंत्री के समाज सुधार अभियान यात्रा का आज अंतिम कार्यक्रम था। हालांकि उनकी यह यात्रा पंद्रह जनवरी को ही समाप्त होनी थी, लेकिन कोविड उन्नीस की तीसरी लहर के कारण इस यात्रा को आगे बढ़ा दिया गया। तीसरी लहर समाप्त होने के बाद कार्यक्रम को पूरा किया गया है। इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने जीविका दीदियों को संबोधित करने के साथ साथ अन्य कई कार्यक्रम का वो हिस्सा भी बने। दरभंगा हवाई अड्डे को मिलेगा एक सौ तैंतीस करोड़ चौंतीस लाख रुपए। बिहार में इन दिनों बजट सत्र देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में बिहार विधानमंडल में वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के आय व्यय से संबंधित तृतीय अनुपूरक विवरणी का उपस्थापना बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद की तरफ से इस बात की जानकारी दी गई है। साथ ही इस दौरान उन्होंने बताया है कि तृतीय अनुपूरक बजट में वार्षिक स्कीम के राज्य के मध्य में दरभंगा हवाई अड्डे के लिए एक सौ तैंतीस करोड़ चौंतीस लाख रुपए प्रावधानित किया गया है, जिससे एयरपोर्ट के विकास कार्यों में गति आएगी। इस दौरान ही उन्होंने बताया है कि उत्तर बिहार के प्रमुख शहरों में से एक मिथिलांचल की हृदय स्थली माने जाने वाले दरभंगा में हवाई अड्डे के विकास के रास्ते खुले हैं। एयरपोर्ट का संचालन शुरू होने से शहर के विकास कार्य भी मार्ग इसके प्रशस्त होंगे। इससे हवाई अड्डे से सटे इलाके का औद्योगिक और सामाजिक विकास भी होगा। पूर्व एम पी अरुण कुमार पर कोर्ट हुआ सख्त। बिहार के दो पूर्व सांसद पप्पू यादव और अरुण कुमार पर जहानाबाद न्यायालय ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। इसको लेकर पटना हाईकोर्ट से दोनों सांसदों को राहत नहीं मिली है, जिसके बाद ही जहानाबाद व्यवहार न्यायालय ने दोनों पूर्व सांसदों को ग्यारह मार्च को हाजिर होने का निर्देश दिया है। आपको बता दें, अरुण कुमार ने मुख्यमंत्री Nitish kumar का सीना तोड़ देने की बात कही थी। वहीं पप्पू यादव ने लालू प्रसाद यादव के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया था, जिसके बाद ही इस मामले में संज्ञान लेते हुए जहानाबाद व्यवहार न्यायालय ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि ग्यारह मार्च को कोर्ट में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। शिक्षाविद चंद्रिका रॉय ने इनके खिलाफ जहानाबाद व्यवहार न्यायालय में परिवाद दायर किया था। लंबे समय बाद कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए दोनों को सशरीर उपस्थित होने का निर्देश दिया है।
भोजपुरी और मगही भाषाओं के समर्थन में उतरे गैर आदिवासी संगठन। झारखंड में भाषा विवाद को लेकर विवाद और गहराता जा रहा है। अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच के नेतृत्व में गैर आदिवासी संगठनों ने आज झारखंड बंद का ऐलान किया था। उनकी मांग है कि भोजपुरी और मगही को क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में शामिल किया जाए। संगठन राज्य की डोमिसाइल पॉलिसी के लिए भूमि अभिलेखों के प्रमाण के रूप में उन्नीस सौ बत्तीस की कट ऑफ तारीख की मांग का भी विरोध कर रहे थे। इतना ही नहीं, इस बंद को सफल बनाने के लिए लोगों से समर्थन की मांग भी की गई थी। chirag paswan ने मुख्यमंत्री Nitish kumar को जारी किया पत्र। चौकीदारों के लिए जमुई सांसद ने आवाज उठाई है, जिसके तहत ही chirag paswan ने बिहार के मुखिया Nitish kumar को पत्र लिखकर चौकीदारों का तबादला उनके गृह जिले से अन्य जिले में करने के फैसले को वापस लेने का अनुरोध किया है और इस फैसले से चौकीदारों की परेशानियों से अवगत करवाया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार में चौकीदारों का तबादला उनके गृह जिले से दूर जिले में करने का निर्णय लिया गया था, जिसका विरोध करते हुए जमकर सांसद chirag paswan ने खूब बवाल काटा है और उन्होंने मुख्यमंत्री Nitish kumar को पत्र लिखकर इस फैसले को अव्यवहारिक घोषित कर दिया है। भाजपा को चुनौती देने वाले मंत्री ने नीतीश मॉडल को बताया बेस्ट। बिहार के पशुपालन और मत्स्य संसाधन मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी इन दिनों भाजपा के खिलाफ खूब बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं। इसी बीच उन्होंने मुख्यमंत्री Nitish kumar की जमकर तारीफ की, जिसके तहत जदयू के लिए प्रचार करने के दौरान उन्होंने न केवल दावा किया बल्कि मुख्यमंत्री Nitish kumar के विकास मॉडल को सामाजिक समरसता का वाहक बताया। सहनी ने कहा कि ऐसे तो विकास के कई मॉडल की बात की जाती है, लेकिन Nitish kumar जी के विकास मॉडल सामाजिक समरसता पर आधारित है। उन्होंने कहा कि Nitish kumar की पहचान एक अलग नेता के रूप में ही होती है, जो राजनीतिक के साथ साथ सामाजिक दायित्वों को भी निभाते हैं। पारी घोषित करने के फैसले को लेकर जडेजा ने जारी किया अपना बयान। बीते दिन से शुरू हुए भारत बनाम श्रीलंका के बीच के टेस्ट मुकाबले में रविंद्र जडेजा दोहरे शतक से चूक गए। हालांकि उनके चूकने की वजह आउट होना नहीं था, बल्कि कप्तान की तरफ से पारी घोषित किए जाने के कारण ही एक सौ पचहत्तर रन पर वो नाबाद रहे, जिसके बाद से ही उनके फैंस लगातार रोहित शर्मा और राहुल द्रविड़ को ट्रोल कर रहे थे। इसी बीच रविंद्र जडेजा ने अब इस मामले को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि मैंने ये कहा था कि अब पारी की को घोषित कर देना चाहिए, क्योंकि उस समय श्रीलंका के खिलाड़ी काफी ज्यादा थक गए थे और हम इसका फायदा उठाकर उन्हें जल्दी से आउट कर सकते थे। बहुत अच्छा लग रहा है कि कल ऋषभ पंत भी वास्तव में खेले, वो गेंदबाजों पर हमला कर रहे थे, इसलिए मैं सिर्फ नॉन स्ट्राइकर एंड पर रहकर उनकी बल्लेबाजी का आनंद ले रहा था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया है, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मनु कुमार, महेश दास, अनिल कुमार, रवि कुमार, राज, मंजय कुमार, प्रिया यादव ऑफिशियल, अमित कुमार, मनीष गुप्ता, अखिलेश यादव, रामाशीष पासवान, गजेंद्र सिंह, सूरज कुमार, अमन कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपके इलाके के विधायक ने क्या विकास को लेकर सराहनीय काम किया है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।